नो मुखी रुद्राक्ष की माला उपलब्द है जै मातादी जै माका मख्या धर्म प्रेमी बंधूओं मा भगवती जगत जन्नी के जप रुद्राक्ष की माला से किये जा सकते हैं शीव जी के जप रुद्राक्ष की माला से किये जा सकते हैं हनुमान जी के जप रुद्राक्ष की माला से किये जा सकते हैं जो रुद्रा उतार हैं उन सब के जप शिवजी की माला से किये जा सकते हैं तो नो मुखी रुद्राक्ष की माला उपलब्द है ओरिशनल और आठ मुखी रुद्राक्ष की माला भी पूरे मोती जितने भी मोती हैं वह सब आठ मुखी रहेंगे और जितने भी मोती हैं वह सब नो मुखी रुद्राक्ष रहेंगे केवल तिन दिन के लिए यह माला आडर करने पर आपको प्राप्त हो सकती है केवल तिन दिन का समय आपके पास में है तिन दिन में आप آर्टर कर सकते हैं तो ये माला आपके पास में एक सभता के बाद में आ सकती है जाय मातादी, जाय मकामک्या अधिक जानकारी के लिए आप WhatsApp करें वहां से आपको और जानकारी, अन्य जानकारी आपको चाहिए तो प्राप्त हो सकती है 7987237285 और 7649862712 पर संपर करें वाटसप के मध्यम से नो मुखी रुद्राश की माला से जब करने पर बहुत फाइदा होता व्यावसाय में विशेशतोर से और 8 मुखी रुद्राश की माला से जब करने पर रुद्र और रुद्र से संबन्धित जो भी शक्तियां होती उनकी करपा प्राप्त होती है 9 मुखी रुद्राश की माला धारन करने से मनुष्य को दुर्गाजी की शक्ति सरवच्य माता का आशिरवाद भी मिलता है धीरज साहस बढ़ जाता है सहन करने की शक्ति बढ़ जाती है बहादूरी बढ़ जाती है और जो मनुखी रुद्राश की माला धारन करता है उसको प्रसिद्धी भी मिलने की संभावना हो जाती है मनुखी गुडविल बढ़ जाती है नेम एन फेम बढ़ जाता है और जो 9 मुखी रुद्राश की माला से जब करता है और गले में भी धारन करता है उसकी भक्ती और शक्ती दोनों बढ़ती है यहने उसकी इच्छा शक्ती बढ़ जाती है इसलिए 9 मुखी रुद्राश की माला के फाइदे ही फाइदे है और 9 मुखी रुद्राश का मतलब है सीधी सीधी बात 9 मुखी रुद्राश को पहनने से आखों की द्रश्टी भी तेज होती है मा नवदूर्गा का स्वरूप माना जाता है नो मुख्य को जो मानसिक और भोतिक दोनों दुखों से बचाता है किर्थी भी बढ़ती है, मान सम्मान में भी उरद्धी होती है, मन को शांती भी मिलती है तो मनुख्यों को जो देवी मा के भगत हैं, उनको नो मुख्य रुद्राक्ष की माला धारन करना चाहिए ताकि देवी की क्रपा और बड़े और भोतिक दुख और मानसिक दुख से बच सके याने तंत्र मंत्र काला जादू का प्रभाव भी नोमुखी रुद्राक्ष की माला पहनने वाले विक्ति को नहीं होगा चुकि नोमुखी रुद्राक्ष देवी दुर्गाजे से संबन्दी थे तो यह काला जादू से भी बचाती है यह पापों और चिंताओं को नश्ट करती है राहु के दुष्प्रभाव को कम करती है यह डर को दूर करने में मदद करती है नोमुखी रुद्राक्ष के लाब ही लाब है नोमुखी रुद्राक्ष का मतलब नो शक्तियों का प्रतीक माना गया है कपिल मुनी और भहरो देव की क्रपा भी इसी नो मुखी रुद्राक्ष पर बरसती है। सभी देवी देवताओं की क्रपा भी प्राप्त होकी है। यहां बहुत शक्ति-शाली रुद्राक्ष होता है। तो नो मुखी रुद्राक्ष तो यह मान करके चलें आपने साक्षाद देवी मा को स्विकार कर दिया है। तो इसलिए नो मुखी रुद्राश्की माला आदे किसी को चाहिए, तो वो देव राधा टरस्ट सत्यवानी चैनल से संपर करके केवल तिन दिन में आडर बुक कराना है. जय माता दी, जय मा का मक्या.